ये देखिए यहाँ पर मैंने 18 Fande लिए हैं, 12 Fande 4 के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस 5 Fande एक्स्ट्रा लिए हैं, 3 Fande साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और 2 Fande स्टिच के होंगे और बेस देने के लिए 2 रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। ये देखिए एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे और 3 Fande उल्टे बनाएंगे। 1 2 3, धागा पीछे करेंगे। अब 2 बार धागा लपेटेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे। 2 बार धागा रैप करेंगे, 1 2 सीधा बुनेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने 3 Fande उल्टे बनाए, 2 3 और एक फंदा 2 बार धागा रैप करके बनाया है। ये हमारा 4 फंदों का पैटर्न है। ये देखिए 1 2 3 4। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, 2 बार धागा रैप करके 1 2, धागा आगे, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और 2 बार धागा रैप करेंगे, 1 2। लास्ट के 4 Fande हैं, 3 Fande उल्टे, 1 2 3, ऐसे सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए सेकंड रॉ है, रॉन्ग साइड, ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, 3 Fande सीधे, 1 2 3, धागा आगे। अब रैप किया हुआ फंदा अनरैप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने 3 Fande सीधे बुने, 2 3 और रैप किया हुआ फंदा अनरैप किया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, धागा पीछे, 3 Fande सीधे, 1 2 3, धागा आगे करेंगे, एक फंदा अनरैप करेंगे, धागा पीछे, 3 Fande सीधे, 1 2 3, धागा आगे, फंदा अनरैप करेंगे, धागा पीछे, लास्ट के 4 Fande, 3 Fande सीधे, 1 2 3, एज स्टिच स्लिप करेंगे या उल्टा बुन लेंगे।
Third row right side, S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब देखिए धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, टू थ्री, एक फंदा स्लिप किया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे करेंगे और एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। लास्ट के फोर फंदे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, एस टी सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रॉ है रॉन्ग साइड, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे करेंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, टू थ्री, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप किया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे, लास्ट के फोर फंदे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए फोर्थ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। फर्स्ट रॉ राइट साइड, ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा दो बार धागा रैप करेंगे सीधा बुनते हुए। ये देखिए वन टू स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो बार धागा रैप करते हुए वन टू स्लिप करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, दो बार धागा रैप करते हुए। लास्ट के फोर फंदे, तीन फंदे उल्टे, वन, टू, थ्री, एक फंदा सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन, टू, फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफलर में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को like, share एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watching my video.